तो बेसिकली ना काफ़ी सारे बंदे जिनको भाई एंड्रॉइड ट्वेल्व का अपडेट मिला है उनके डिवाइस के ऊपर, वो सभी बंदे मेरे को पूछ रहे कि भाई मेरे डिवाइस के ऊपर ना एक device control करके एक नया ऑप्शन ऐड हुआ है, भाई इसका काम क्या है। तो बेसिकली मैं उन सभी को बता देना चाहूँगा जो device control वाला ऑप्शन है ना एक बेकार ऑप्शन है ये भाई, इसको ना टाइम पास के लिए भी ना इसको यूज़ मत करना खुद के डिवाइस को। तो इसका काम क्या है मैं आपको बता देता हूँ। तो बेसिकली ना आपको नोटिफिकेशन के अंदर आना है एंड अगर आपके डिवाइस के ऊपर ऐसे device control करके ऑप्शन शो करते हैं यहाँ पर device control वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप फर्स्ट टाइम device control वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक cat control वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एंड जैसे ना आप यहाँ पर cat control वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दो, क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन पॉपअप होंगे, water bubbler, food bowl and जो गाइस यहाँ पर टॉय करके ऑप्शन। तो आपको इन तीनों ऑप्शन के ऊपर ही गाइस जो है टिक कर देना है। टिक करने के बाद आखिर में जो सेव वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ना, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज आ जाएगा, जहाँ पर सबसे पहले लिखा होगा गाइस यहाँ पर वाटर बबलर करके। तो इसको ना आपको ऐसे राइट की ओर स्वाइप करके फिल कर देना है। 200 हंड्रेड एम एल तक जो आपको यहाँ पर वाटर लाना है, इतना यहाँ पर काम है आपका। नेक्स्ट जो है गाइस यहाँ पर फूड बाउल जो ऑप्शन होगा इसके ऊपर एक सिंगल टैप करना, तो ये जो ऑप्शन है गाइस यहाँ पर पूरा फुल हो जाएगा। तो फूड बाउल जैसे यहाँ पर फुल हो जाता है, लास्ट जो ऑप्शन रहता है टॉय, इसके ऊपर बस आपको एक सिंगल टैप करना है, या फिर चाहे तो आप यहाँ पर मल्टीपल टैप भी कर सकते हो। तो इसके ऊपर ना ऐसे मल्टीपल टैप करने के बाद या फिर सिंगल टैप करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा कैट अट्रैक्टेड करके, ठीक है। तो जैसे ही कैट अट्रैक्ट हो जाता है ना, ऐसे बैक कर देना, बस इतना ही इसका काम है, ठीक है। एंड भाई ये किसी, इसीलिए मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बोला भाई इसको टाइम पास के लिए भी यूज़ मत करना। एंड एक और चीज़ बता दूं, जैसे ही कैट अट्रैक्ट हो जाता है ना, एक चैट बबल करके इंटरफेस आता है, बट वो वाला इंटरफेस मेरे डिवाइस के ऊपर नहीं आया। कैट को अट्रैक्ट करने के बाद ना जो इंटरफेस यहाँ पर आता है वो भी यहाँ पर किसी काम का नहीं है। तो यही बोलूँगा, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला, बेकार ऑप्शन है, टाइम पास के लिए भी भाई इसको यूज़ मत करना है। जिनको जानना था भाई ये device control किस काम में आता है, भाई देख लो इसी काम में आता है device control, कुछ काम नहीं है इसका। एंड एक ही चीज़ बोलूँगा लास्ट में, बस आपको क्या करना है ना, अगर आपको नोटिफिकेशन पैनल के अंदर device control वाला ऑप्शन रहता है तो आप बस नोटिफिकेशन पैनल के अंदर जाना, एडिट वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना एंड जो डिवाइस वाला control होगा उसको नोटिफिकेशन पैनल से ऐसे एडिट करके हटा देना, ठीक है। ये किसी काम का नहीं है यहाँ पर, ठीक है, इसको रखने से कुछ फ़ायदा नहीं होगा आपके डिवाइस का। तो बेसिकली जिनको जानना था भाई device control वाला ऑप्शन यहाँ पर क्यों दिया है, तो भाई यही काम के लिए device control वाला आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो इसको टाइम पास के लिए भी यूज़ मत करना। तो चलो यार, I think आप समझ गए होंगे भाई device control वाला ऑप्शन किस काम में आता है, यूज़ करना है तो एक बार यूज़ करके देख लेना, ठीक है। तो ओवरऑल और कुछ वीडियो के अंदर कहने का नहीं, वीडियो खत्म करते हैं। पसंद है वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।